खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
वैसे आज प्रियंका वाड्रा ने भी भाषण दिया और राहुल गांधी ने भी। दोनों के भाषण से एक बात समझ में आ गई, वो ये कि राहुल और प्रियंका की पॉलिटिक्स का जो अंदाज है वो बिल्कुल अलग है। प्रियंका धीर गंभीर और शांत राजनीति करेंगी तो राहुल गांधी अग्रेसिव अटैकिंग मोड में रहेंगे, यानी वो राजनीति के एंग्री यंग मैन बनकर बीजेपी पर हमला करेंगे। राहुल ने आज कैसे अपने गुस्से वाला रूप एक बार फिर से दिखाया, वो देखिए आप उससे पहले हेडलाइंस। गुजरात में CWC की बैठक में राहुल का मंत्र, बीजेपी एजेंडा बदलने में लगी है, उसके जाल में नहीं फंसना है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं से राहुल ने कहा, बीजेपी-RSS को हराने के लिए कोई भी बलिदान बड़ा नहीं, हर हाल में ये लड़ाई हमें जीतनी है, जीतेंगे। राहुल ने कहा, गुजरात में बैठक इसलिए की क्योंकि जिन दो विचारधाराओं की लड़ाई है वो दोनों गुजरात में ही है। गुजरात से राहुल का GST को लेकर बड़ा चुनावी वादा, कहा सरकार बनी तो एक रेट वाली GST लाएंगे हम। राहुल पर बीजेपी ने पलटवार किया, गांधी जी सत्य की राह पर चलते थे, राहुल झूठ के रास्ते पर चलने वाले गांधी।
ये विचारधारा की लड़ाई है। एक तरफ नफरत गोडसे, दूसरी तरफ प्यार महात्मा गांधी और गुजरात का इतिहास। और जीत महात्मा गांधी की होगी, प्यार की होगी, भाईचारे की होगी, कांग्रेस पार्टी की होगी। हर स्टेज से नरेंद्र मोदी देशभक्ति की बात करते हैं, हर स्टेज से नरेंद्र मोदी बोलेंगे कि मैं देशभक्त हूं। राफेल हवाई जहाज, नरेंद्र मोदी वायुसेना की प्रशंसा करते हैं, मगर नरेंद्र मोदी देश को यह नहीं बताते हैं कि उन्हीं पायलट्स और उसी वायुसेना के जेब में से नरेंद्र मोदी ने तीस हजार करोड़ रुपए चोरी करके अनिल अंबानी के जेब में डाला है। कल अखबार पढ़ रहा था, अखबार में लिखा कि इंग्लैंड की सरकार ने हिंदुस्तान की सरकार को मैसेज भेजा कि हमें आपसे थोड़ा इंफॉर्मेशन चाहिए, इंफॉर्मेशन भेजिए और हम नीरव मोदी को पकड़ के वापस हिंदुस्तान भेज देंगे। इंग्लैंड की सरकार कह रही है कि हिंदुस्तान की सरकार ने रिक्वेस्ट का जवाब नहीं दिया। प्रधानमंत्री नीरव मोदी को नीरव भाई कहते हैं, मेहुल चौकसी को मेहुल भाई कहते हैं, अनिल अंबानी को अनिल भाई कहते हैं, और ये सब लोग नरेंद्र मोदी की मार्केटिंग करते हैं। दिन भर आप इनको टीवी पे देखोगे, पैसा कहां से आता है मैं आपको बताता हूं। अनिल अंबानी, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, ललित मोदी, विजय माल्या, इन लोगों से पैसा आता है।
आज हिंदुस्तान में 45 साल से ज्यादा बेरोजगारी है। Narendra Modi ji make in India की बात करते हैं, स्टार्टअप इंडिया की बात करते हैं, मगर सच्चाई यह है कि आज हिंदुस्तान का युवा अलग-अलग प्रदेशों में रोजगार ढूंढते भटक रहा है।
राहुल गांधी के हाव भाव आप याद कीजिए, हाल फिलहाल से पहले आपको नहीं दिखे होंगे। पॉलिटिक्स में रहते हुए भी पॉलिटिक्स से दूर दिखते थे राहुल गांधी। पहले उनके भाषण से ज्यादा उनकी छुट्टियों पर चर्चा होता था, लेकिन अब जब भाषण पर देश की नजर है तो वो एक ही बात एक ही तरीके से बार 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 कह रहे हैं और इसका कुछ खास असर जनता पर नहीं दिख रहा है। मास्टर स्ट्रोक राहुल गांधी और आपकी बेहतरी के लिए है। जनता सिर्फ रफाल से नहीं, रोटी कपड़ा और मकान के मुद्दे से जुड़ेगी।